एक बात मैंने सोची थी कि इस देश में सब कुछ चोरी होता है पर किताबें कभी चोरी नहीं होती किताबें तो हक से मांगी जाती है लोटा देने के वादे के साथ और वादा कभी पूरा नहीं होता है तो हां इस देश में सब कुछ चोरी होता है मगर किताबें कभी चोरी नहीं होती किताबें तो हक से मांगी जाती है लोटा देने के वादे के साथ जो कभी पूरा नहीं होता है I've never seen this road, this empty, especially on a Monday gate से गाड़ी बहार निकाला है काफी मुदत हो गई असा लगता है Ameer तो है अब कुछ सहल है लकिन गरीब नहीं सह पाएगा The people who are in privileged positions I think they should be going all out for all the underprivileged ones who cannot afford like a single meal a day So we hope we have positive times back again This is the time to ask for forgiveness, for charity and also express gratitude to the Almighty इस पर कुछ लखा था मैंने So I've decided I cannot be reading poetry every day, I'll get bored. जिन्दगी जीनी है नए ख्यालों के लिए. So today I thought I'll read this poem by Neeti Pandey. She's amazingly good from Banaras. And it's very relevant with today's times. And it goes like, किसी और का खाम्याजा क्यों भर रहा है आदमी? आदमी लाचार जग में मर रहा है आदमी. भूल देख दूसरों की सीख ले ना कुछ सका. आज पर उत्पात कैसा कर रहा है आदमी. जब छिल जानी है जिन्दगी मौत में तपीन सडकों पर. रख जिन्दगी हथेली पर क्यों विचर रहा है आदमी? रोज मर्रा की शिकायत से भरा था जिसका कल. पूछ लो सुकूं से दिन कितने रहा है आदमी. हाँ जरा बंधना सा है ये जबरन घर पर बैठना. पर देखो गयर मुलकों में बस खबर रहा है आदमी. जिन्दगी महफूस कर दूं कहता है ये तोटका. अपनों के लिए अपनों से दूर अगर रहा है आदमी. हर विपत्ती में एक जुट हुई है जब इनसानियत. एक जरा सी महमारी से क्यों डर रहा है आदमी. हम चुनेंगे जिन्दगी जो स्वस्त हो खुशाल हो ये बात और है कि कब अमर रहा है आदमी. झाल रहा है जो झाल रहा है जादमी.